नमस्कार स्वागत है आप सभी का जियस वर्ड के इंद नियूस कारिक्रम में आज हम जानेंगे प्रित्विट्टू मिसाइल के बारे में हाली में भारत द्वारा परमाडू शमता योक्त प्रित्विट्टू मिसाइल का रात्री में सफल परिक्षड किया गया प्रिटिटू सता से सता पर मार करने वाली कम दूरी की एक बैलस्टिक मिसाइल है जिसका विकास D.I.D.O. द्वारा I.G.M.D.P. अर्थात Integrated Guided Missile Development Program के तहत किया गया है यह 500 से 1000 किलोग्राम तक के वार हेट को 350 किलोमीटर तक ले जाने में सक्षम है इसमें तरल प्रडोदक योग्त दबल इंजन का प्रयोग किया जाता है साथिया अत्यदे के सटीकता से लक्ष को भेदने में सक्षम है आईए जानते हैं क्या है I.G.M.D.P. यह एक Integrated Guided Missile Development Program है जो भारत सरकार के रक्षा मंतराले द्वारा चलाए गया था इसकी सुरवाद 1982-83 में डॉक्टर A.P.J. अब्दुलकलाम के नेतरत में की गई थी इसलिए उन्हें भारत के Missile Man भी कहा जाता है इस कारिक्रम को 2008 में पूरा किया जा चुका है एवं इसके तहत पाच प्रकार की Missile का निर्मार किया गया है पहला पृत्वी कमदूरी वाली सता से सता पर मार करने वाली बैलेस्टिक Missile है दूसरा अगनी या मध्यमदूरी से अंतर महद्वी पी दूरी तक सता से सता पर मार करने वाली बैलेस्टिक Missile है तीसरा त्रिशूल या कमदूरी वाली सता से हवा में मार करने वाली मिसाईल है चौथा नाग या थार्ड जेनरेशन की fire and foget सिधान पर अधारित एंटी टैंग मिसाईल है पाचवा अकाश या सता से हवा में मार करने वाली मिसाईल है जो multi-target handling system पर अधारित है समय समय पर इन सभी मिसाइलों को अनेक नए और अपग्रेटिट संसकरोडों का विकास किया जाता रहा है जो नई नई तक्नीकों से युक्त होते हैं फिलाल भारत, जल, थल और वाईयू तीनों जगे से किनी भी परिस्तियों में परमाडू हत्यार दागने में सक्षम हो चुका है ऐसी ही महत्वपूर ग्यानवर्धक करेंट फिर्स वीडियोस के लिए जियस वाइड को सब्सक्राइब करें